तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो। आज हम बनाने वाले हैं इस सोफ़े का एक और नया और बहुत ही स्टाइलिश Sofa cover. तो उसके लिए मैं अपना इस पुराने सोफ़े कवर को रिमूव कर रही हूँ और कई लोगों ने मुझसे पूछा था कि इस सोफ़े कवर को हम कैसे लगा सकते हैं और रिमूव कर सकते हैं। तो देखिए, ये सिंपल सी डोरी से हम इसे बहुत इजीली रिमूव कर सकते हैं। अपने बेडशीट से बनाए हुए सोफ़े कवर को हमने इजीली रिमूव कर दिया है और अब मैंने यहाँ पे यूज़ की है अपनी एक सिल्क की साड़ी। इसका वर्क बहुत ही सुंदर है, बट अब मैं यह ज़्यादा यूज़ नहीं करती क्योंकि हैवी वर्क की साड़ियाँ बहुत ज़्यादा हम यूज़ नहीं कर पाते अपने डेली लाइफ में। तो आज मैं इसको यूज़ करूँगी एक सोफ़ा का कवर बनाने के लिए। इसके साथ कॉन्ट्रास्ट में मैंने एक और साड़ी का यूज़ किया है, जिससे हमारे सोफ़े को एक innovative और नया क्रिएटिव लुक भी मिलेगा और जो कॉन्ट्रास्ट मैंने यूज़ किया है वो बहुत ही ज़्यादा ट्रेडिशनल और एथनिक लुक देगा। तो इस तरह से मैं अपनी इन दो साड़ियों को ले लूँगी और जो इनका पल्ला वर्क है उसको मैं रिमूव कर दूँगी। यहाँ मेरे पास जो ब्लाउज़ पीस हैं वो ऑलरेडी अटैच थे, तो मैंने उन्हें रिमूव कर दिया है क्योंकि मैं कॉन्ट्रास्ट के ब्लाउज़ेस का यूज़ करती हूँ ज़्यादातर। और इस तरह से मैंने जो पल्ला पार्ट है उसको डिवाइड कर लिया है, जो मिडिल पार्ट है वर्क का जो एक जैसा होता है उसको अलग कर दिया है। और अब मैं इस मिडिल पार्ट को अपने इस सोफ़ा पे ड्रेप करके देख लूँगी कि जो मेजरमेंट हम ले रहे हैं वो कितना हमें एक्स्ट्रा लेना है और कितना हमें कट शॉर्ट करना है और जो हम इसमें अंदर दबाएंगे पार्ट वो कितना होना चाहिए। तो इस तरह से जो ऊपर का जितना भी पार्ट है, जो लेंथ है हमने साड़ी की, वो हम बिल्कुल भी कम नहीं करेंगे, वो हमें अच्छी एक ग्रिप देने में काम करेगा। कवर बनाने के लिए दोनों साइड्स में हम चार चार इंच का एक्स्ट्रा मटेरियल रखेंगे जिसमें हम इसको फिनिश करने के लिए यूज़ करेंगे। तो इस तरह से हमने मेजर कर लिया है पूरी साड़ी को और इसमें हम एक्स्ट्रा चार इंच का कपड़ा छोड़ देंगे जिससे हम अपनी साड़ी को फिनिश कर पाएंगे। मेजर करने के बाद हमें इसकी जो कटिंग है वो बहुत ही ध्यान से करनी होगी, क्योंकि कटिंग में अगर आपने इसको थोड़ा टेढ़ा कट कर दिया तो आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। तो कटिंग करने के लिए आप किसी की हेल्प ले सकते हैं। अगर आप मेरी तरह स्टिचिंग में इतने परफेक्ट नहीं हैं तो किसी की हेल्प लेने से ये बहुत ईजीली और स्ट्रेट लाइन में कट हो जाता है। तो कट करने के बाद अब हम देख लेते हैं कि हम इसे किस तरह से बनाने वाले हैं। तो ये हमारी साड़ी है कुछ इस तरह से, ये हमारा मिडल पार्ट होता है और ये हमारा पल्ला पार्ट होता है। तो यहाँ से मैंने पहले अपनी साड़ी में से पल्ला पार्ट को है वो रिमूव करा है। पल्ला पार्ट रिमूव करने के बाद हमारे पास सिर्फ मिडल पार्ट रहता है, तो हम मिडल पार्ट में काम करेंगे।
हमने इस साड़ी की जो मिडिल लेंथ है उसको बीच में से डिवाइड कर लिया है दो पार्टीशंस में और उसको हमने वर्टिकली प्लेस किया है, लंबाई में प्लेस किया है। जो डिज़ाइन आपको दिख रहा है वो बॉर्डर से होता हुआ इस तरह से हमने उसे प्लेस किया है। और अब उसको हम जो लेंथ है सोफ़े की उसके बराबर करने के लिए हमें उसे बीच में से कट करना होगा और उसे जोड़कर एक पार्ट बनाना होगा। तो यहाँ पर मैंने जिस तरह से हमने बोर्ड पे देखा था हम उस तरह से अपने इस पल्ले पार्ट को डिवाइड कर लेंगे, मिडिल पार्ट को हम डिवाइड कर लेंगे और मिडिल पार्ट को हमने यहाँ पे दो पार्टीशंस में इक्वली डिवाइड कर लिया है। तो मिडिल पार्ट को डिवाइड करने के बाद जो एक्स्ट्रा है मटेरियल, जो लेंथ है हमारे सोफ़े की, उसके अकॉर्डिंग करने के लिए यहाँ मैंने दस दस इंच का मार्क लगाया है। मार्क लगाने के बाद हम इसको एक इंच की एक्स्ट्रा मार्जिन देंगे जो हमारी स्टिचिंग में आएगा। इसको कट करने के बाद अब बारी आती है हमारी स्टिचिंग की। तो स्टिचिंग करते टाइम हम बहुत ध्यान से इन तीनों पीसेस को जॉइंट कर देंगे और ध्यान रहे कि ये क्योंकि सिल्क है तो हमें बहुत ही आराम से इसको स्टिच करना होगा। आप चाहें तो टेलर से भी इसको स्टिच करवा सकते हैं और घर पर भी आप इसे बहुत आसानी से स्टिच कर सकते हैं। स्टिचिंग के बाद बारी आती है कि हम इसको प्लेस कैसे करेंगे अपने सोफ़ा पे, क्योंकि सिल्क की साड़ियाँ सोफ़ा पर कैसे टिकेंगी। तो यहाँ पर मैंने यूज़ किया है वेलक्रो का। तो अपने सोफ़े के नीचे पोर्शन में मैंने यहाँ वेलक्रो पेस्ट की है जो बिल्कुल भी विजिबल नहीं है। और ये आइडिया मुझे काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि काफ़ी हमारे सोफ़ा कवर्स ऐसे होते हैं जो हम प्लेस करते हैं और वो बार बार अपनी जगह से निकल जाते हैं। तो इस तरह अगर हम वेलक्रो का यूज़ करते हैं तो वो अपनी जगह पे इंटैक्ट रहते हैं और लंबे टाइम तक हमें उन्हें छेड़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। बारी आती है जो कवर हमने बनाया है उस पर हम वेलक्रो की जो सॉफ्ट लेयर होती है उसको प्लेस करेंगे। तो हम इसे Glue gun की हेल्प से बहुत इजीली प्लेस कर सकते हैं और यहाँ मैंने बहुत आराम से इसे प्लेस कर दिया है। बारी आती है इसे अपने सोफे पे ड्रेप करने की। तो ये वेलक्रो की हेल्प से बहुत ही इजीली पेस्ट हो रहा है और ये डिटैचेबल है तो ये बहुत ही इजीली निकल भी जाएगा। तो ये बहुत अच्छी ट्रिक है अगर आप अपने किसी भी सोफे के साथ इसे ट्राई करते हैं तो। इसे वेलक्रो पेस्ट करने के बाद हम ऊपर इस जो एक्स्ट्रा मटेरियल है उसको ईजिली सोफ़ा के अंदर दबा सकते हैं और ये कितना सुंदर और कितना नीट डिज़ाइन लग रहा है। अब जो हमने ग्रीन पोर्शन ऊपर के लिए बनाया था तो ये हमने सोफ़े के पीछे भी वेलक्रो लगा दिया है और सेम प्रोसेस से मैंने इस ग्रीन पार्ट में भी वेलक्रो यूज़ कर लिया है। तो ये जो एक्स्ट्रा मार्जिन हमने छोड़ा था चार चार इंच का, उसे मैंने साइड्स में से दबा दिया है और इस तरह से मैंने इसे भी बहुत ईजिली इसके साथ लगा दिया है। तो ये देखिए कितना सिंपल और कितना सुंदर लुक दे रहा है। और इसी तरह हम दूसरे पोर्शंस को लेके जो सिंगल सिंगल सिंपल प्लेन मैंने ब्लाउज़ के पीसेस बचाए थे उससे मैं जो बेस है इसका सिटिंग का वो बना रही हूँ और जो पल्ला पोर्शन था ग्रीन साड़ी का उसको यूज़ करके मैंने यहाँ पर इसके कवर्स बना लिए हैं। तो जो एक्स्ट्रा मटेरियल आपकी साड़ी में से बचेगा उसमें आप अपने सोफ़े कवर बना सकते हैं और बहुत ईजिली आप इसे घर पे बहुत कम टाइम में बना सकते हैं। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर मुझे बताइएगा और अगर आपको भी इस तरह से बचे हुए कपड़े से ये कुशन कवर्स बनाने हैं तो मेरे नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखिएगा।